एक सवाल हमारे पास आता है, हमसे पूछा जाता है कि रीसेलिंग बिजनेस में कभी-कभी कस्टमर को गलत माल क्यों मिल जाता है, इसमें किसकी गलती होती है? इसमें जो सेल करने वाला प्लेटफॉर्म है उसकी गलती होती है, या जो सेल कर रहा है उस प्लेटफॉर्म पर उसकी गलती होती है, या जो कुरियर कर रहे हैं डिलीवरी कंपनी है या डिलीवरी पार्टनर हैं उनकी गलती होती है। तो किसकी इसमें गलती होती है कि कस्टमर का असली प्रोडक्ट चुरा के उसमें कोई फेक प्रोडक्ट रख दिया जाता है? दूसरा सवाल ये है कि अगर ऐसा हमारे साथ होता है या हमारे कस्टमर के साथ होता है तो हम क्या एक्शन ले सकते हैं? तो सभी सवालों के आपको जवाब दूंगा। दोस्तों, आपने कभी ना कभी ये चीज़ एक्सपीरियंस करी होगी या अपने साथ की होगी, या आपने अपने किसी कस्टमर के लिए कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया होगा तो उसे कुछ और ही मिल गया होगा, तो वो एक्सपीरियंस आपको हुआ होगा। कभी-कभी क्या होता है, मेरे साथ भी हुआ था, लेकिन मेरा अमेजॉन के साथ हुआ था। मैंने साढ़े सैंतालीस हज़ार रुपये का कैमरा ऑर्डर किया था, लेकिन मेरे पास जो डिलीवर हुआ था वो चार परफ्यूम की बोतल डिलीवर हुई थी। ऐसा ही बहुत केस इंडिया में होती हैं जिसमें कोई मोबाइल ऑर्डर करता है तो उसे साबुन का एक छोटा सा एक साबुन मिलता है उस पैकेट के अंदर, कोई कुछ और सामान ऑर्डर करता है तो उसको कुछ और मिलता है। बहुत सारे रीसेलर्स को भी यही इशू आ रहा है। तो रीसेलर क्या सोचते हैं कि गलत जो सामान भेजा है वो MEESHO ने भेजा है, GLOWROAD ने भेजा है, या जिन रीसेलिंग एप्लीकेशन की हेल्प से आप रीसेलिंग कर रहे हो उन्होंने भेजा है। लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि ये कंपनियां तो प्रोडक्ट भेजती ही नहीं हैं, इनका तो प्रोडक्ट होता ही नहीं है, इनके पास कोई प्रोडक्ट नहीं होता, बस इनका एक प्लेटफॉर्म होता है। जितनी भी रीसेलिंग एप्लीकेशन है उनके पास कोई भी प्रोडक्ट अपना खुद का नहीं है, बस इन्होंने एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया है जिस पर दूसरे लोग अपने प्रोडक्ट को सेल करती हैं। ये रीसेलिंग कंपनियां उनसे अपना कमीशन लेती हैं उनके प्रोडक्ट को सेल कराने पर। इस तरीके से ये बिजनेस मॉडल चलता है। तो अब इसमें गलती समझने से पहले ये समझेंगे कि ये प्रोसेस किस तरीके से काम करता है। तो दोस्तों, जैसे कोई भी रीसेलर जब अपनी कस्टमर की डिटेल एप्लीकेशन के अंदर डालता है ऑर्डर देते टाइम, तो वो डिटेल सीधा MEESHO या जिस भी रीसेलिंग एप्लीकेशन में आपने अपने कस्टमर की डिटेल डाली है उनके पास जाती हैं, और उन रीसेलिंग एप्लीकेशन वाले उस डिटेल को उस सेलर के पास पहुंचाती हैं जिसका वो प्रोडक्ट है। सेलर उसके बाद क्या करता है, सेलर उस प्रोडक्ट को पैक करता है और पैक करने के बाद कुरियर पार्टनर को दे देता है। कुरियर पार्टनर उस प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह, ऐसे करते करते फाइनल कस्टमर के यहाँ तक पहुंचा देते हैं। यहाँ पे बहुत सारे कुरियर पार्टनर और कुरियर हब आते हैं जिनको बदल बदल के आपका प्रोडक्ट आपके कस्टमर तक पहुंचाया जाता है।
अब भाई इसमें आपको एक चीज समझ में आ चुकी होगी, इसमें एक तो रीसेलर होता है जो आप लोग हो, दूसरा कस्टमर होता है जो प्रोडक्ट खरीद रहा है, तीसरा रीसेलिंग कंपनी होती है जिनके प्लेटफॉर्म से आपने वो प्रोडक्ट ऑर्डर किया है, चौथा सेलर होता है जो उस प्लेटफॉर्म पर अपने प्रोडक्ट सेल कर रहा है, पांचवा जो होता है वो होते हैं कुरियर पार्टनर जो प्रोडक्ट को डिलीवर कराते हैं। तो इससे यह बात साफ होती है कि जो प्रोडक्ट की हेर फेर होती है इन पांच लोगों के वजह से होती है, इनमें से किसी ना किसी एक बंदे ने उस प्रोडक्ट में झोल झाल की होगी। सबसे पहले पहली बात, ये काम रीसेलर भी कर सकता है। बहुत सारे रीसेलर क्या कर रहे हैं कि आज के समय पर फेसबुक मार्केट प्लेस पर दिखाते कुछ और हैं और उसके बाद उनसे डिटेल लेके, ऑर्डर डिटेल लेके भेजते कुछ और हैं, ऑर्डर ही कुछ गलती लगाती हैं। तो ये रीसेलर भी कर रहे हैं। एक एग्जांपल के लिए आपको बताना चाहूंगा कि कोई ऐसा पंद्रह सौ रुपये वाला प्रोडक्ट दिखाएंगे और उसकी जगह तीन सौ चार सौ रुपये वाले प्रोडक्ट को ऑर्डर कर देंगे और सेलिंग रेट में पंद्रह सौ रुपये लिख देंगे, तो कस्टमर को गलत माल जाता है ऐसी कंडीशन में। दूसरी चीज, कस्टमर कभी-कभी क्या होता है कि कस्टमर बहुत सारे लालची होते हैं और कस्टमर को जब माल मिल जाता है असली वाला, फिर भी वो अपने द्वारा से पैसे वापस लेने के लिए वो एक नाटक करता है कि हमें गलत प्रोडक्ट मिला है। तो ऐसे बहुत सारे कस्टमर पकड़े भी गए हैं, बड़ी-बड़ी ई कॉमर्स कंपनियों के साथ इस तरीके से उन्होंने फ्रॉड किया है और बहुत बार फ्रॉड किया। उसका भी एक एग्जाम्पल देता हूँ। राजस्थान में एक केस हुआ था जिसमें क्या था कि कुछ लोग बड़ी-बड़ी ई कॉमर्स कंपनियों से सप्लीमेंट ऑर्डर करते थे और सप्लीमेंट उनके पास डिलीवर हो जाते थे, तो वो क्या करते थे, उस बड़े-बड़े डब्बों में से सप्लीमेंट को बाहर निकाल लेते थे और उसके अंदर आटा रख के पैक करके रिटर्न कर देते थे और वापस उस प्रोडक्ट को उस कंपनी को भेज देते थे और आप उनके पैसे रिफंड भी आ जाते थे। तो इस तरीके से लोग फ्रॉड करते थे और उस सप्लीमेंट को वो पैकेट में पैक कर करके जिम वालों को सेल कर देते थे। तो ऐसे फ्रॉड कस्टमर भी कर देते हैं बहुत बार। अब भाई बात आती है रीसेलिंग कंपनियों की। क्या रीसेलिंग कंपनियां भी ऐसा फ्रॉड कर सकती हैं? तो रीसेलिंग कंपनी ऐसा फ्रॉड नहीं कर सकती क्योंकि उनके पास प्रोडक्ट नहीं होता। उनका ये सिस्टम, इनका ये सॉफ्टवेयर और इनका ये एल्गोरिथम काम करता है। जब आप कोई ऑर्डर डिटेल सबमिट करते हो तो इनका सिस्टम वो कैप्चर कर देता है कि ये ऑर्डर किस सेलर का है और ये डिटेल किस सेलर को ट्रांसफर होनी चाहिए, तो तुरंत वो डिटेल उस सेलर को ट्रांसफर कर दी जाती है। तो यहां पे रीसेलिंग कंपनियां कोई भी हेरफेर नहीं करती। तो अब बात करते हैं सेलर की। तो क्या सेलर कर सकता है ऐसा? तो दो चीजें आती हैं। सेलर कभी भी अपनी मन मर्जी से प्रोडक्ट की हेरफेर नहीं करता, गलत प्रोडक्ट नहीं बेचता, ये अपनी मन मर्जी से नहीं कर सकता, क्योंकि सेलर को पता होता है कि अगर प्रोडक्ट कस्टमर पे गया और कस्टमर ने देखा कोई और प्रोडक्ट मिला है तो उसे रिटर्न करना पड़ेगा और रिटर्न के चार्ज उसे ही देने पड़ेंगे और साथ ही साथ उसके ऊपर पेनल्टी भी लग जाएगी उस रीसेलिंग कंपनी की तरफ से। तो सेलर कभी भी ऐसी घटिया हरकत नहीं करता। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बाई मिस्टेक ऐसी चीजें हो जाती हैं, जैसे कि पैकेट किसी और का रखा है, उस पर बिलिंग आपकी लग गई तो वो आपके यहाँ पे पहुंच जाएगा, वो गलत प्रोडक्ट पहुंच गया तो वो बाई मिस्टेक पहुंचा, उनकी कोई ऐसा उद्देश्य नहीं था कि आपको गलत प्रोडक्ट दिया जाए, वो गलती से पहुंच सकता है। अब भाई यहाँ पे आती हैं डिलीवरी कंपनी कि जो कुरियर कंपनी होती है, कुरियर पार्टनर होती हैं, तो वो भी ऐसा कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि कुरियर पार्टनर ऐसा कर देते हैं, कुरियर के जो डिलीवरी बॉय होते हैं वो आपके ओरिजिनल माल को निकाल लेते हैं और उसमें नकली माल डाल के या जो फेक प्रोडक्ट होते हैं उन्हें डाल के भेज देते हैं। ये किस तरीके से काम करता है एक एग्जाम्पल की हेल्प से आपको समझाता हूँ। मैं सारी चीज़ें एग्जाम्पल की हेल्प से पता नहीं क्यों समझा रहा हूँ आज, और आपको अच्छे से समझ में भी आ रही होगी। जैसे ये एक पैकेट है, ये डिलीवरी बॉय के पास ये पैकेट आया हुआ है, तो डिलीवरी बॉय क्या कर, करेगा, इस पैकेट को यहां से ऊपर से फाड़ेगा, फाड़ने के बाद ये जो बिल अंदर रखा है इसके, इसे बाहर निकाल लेगा और क्या करेगा, इसमें से असली प्रोडक्ट को बाहर निकाल के अपने पास रख लेगा। ऐसी पॉलीथीन मार्केट में बहुत सारी मिल जाती हैं, उसे लाएगा और इस बिल को बाहर डालेगा, इसके अंदर कोई फालतू का प्रोडक्ट डाल देगा और इसे नई पैकेट में रख देगा और बिल भी यही रहेगा, माल चेंज हो जाएगा, प्रोडक्ट भी यही रहेगा, ए, मतलब प्रोडक्ट का पैकेट इसी टाइप का रहेगा। वजन वो देख लेता है कि कितने वजन का मेरे को प्रोडक्ट का फेक माल रखना है इसके अंदर, तो वो इस तरीके से कर देते हैं। तो भाई ये तो बात रही कि ये ये लोग कर सकते हैं और ये ये लोग नहीं कर सकते। लेकिन अब बात आती है कि अगर आपके साथ कभी ऐसा हो चुका है तो उस कंडीशन में क्या करेंगे। तो यहां पे भी मैं आपको अपने एग्जाम्पल की हेल्प से ही समझाऊंगा कि जब मेरा अमेज़न अमेजॉन के साथ लफड़ा हुआ था, अमेजॉन ने सैंतालीस हजार पाँच सौ रुपए के कैमरे की जगह चार परफ्यूम की बोतल भेजी थी, तो मैंने क्या किया, वही चीज आप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों होता क्या है, पहली चीज लोग क्या सोचते हैं कि हमारे जो प्रोडक्ट की कॉस्ट है वो चार सौ पाँच सौ रुपये है, तो हम लीगल चीजें ना करें तो ज़्यादा बेटर रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर चार सौ पाँच सौ रुपये की बात है तो भी आपके वो चार सौ पाँच सौ रुपये वापस आ जाएंगे और एक रुपया भी आपको खर्च नहीं करना पड़ेगा। वो कैसे होगा वो मैं इस वीडियो में बताता हूं, लेकिन उससे पहले थोड़ा अपना एक्सपीरियंस शेयर कर देता हूं। जब मेरे साथ धोखाधड़ी अमेजॉन की तरफ से हुई तो अमेजॉन की टीम को मैंने इन्फॉर्म किया था कि मेरे साथ ऐसे धोखाधड़ी हुई है। सेम प्रोसेस आपको भी फॉलो करना है। अगर आपको गलत प्रोडक्ट आया है तो आपको उस रीसेलिंग कंपनी को बोलना है और वहां पर रिटर्न रिफंड रिक्वेस्ट आपको डाल देनी है। लेकिन इतना करने के बाद आपने रिटर्न रिफंड रिक्वेस्ट डाली, उन्होंने वो रिजेक्ट कर दी, वो प्रोडक्ट को रिटर्न ले जाने के लिए तैयार नहीं है, तो इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, वो मना कर रहे हैं कि हम पैसा रिफंड ही नहीं करेंगे, वो क्लियर मना कर दें, तो इस कंडीशन में आप लोग क्या कर सकते हैं, तो इस कंडीशन में आप कंज्यूमर कोर्ट में जा सकते हैं। आप कहोगे कंज्यूमर कोर्ट में फिजिकली जाना पड़ेगा क्या, एफ I R लिखानी पड़ेगी क्या, क्या एडवोकेट से मिलना पड़ेगा? नहीं, एक कॉल करके भी आप कंज्यूमर कोर्ट में कंप्लेन कर सकते हो। Consumer helpline dot G O V dot in नाम की वेबसाइट है, वहां पे आपको इनका नंबर मिल जाएगा। वहां पे कॉल करोगे, कॉल करने के बाद वो इशू पूछेंगे आपसे कि किस तरह का आपके साथ फ्रॉड हुआ है, किसने फ्रॉड किया है, पूरी डिटेल आप बता दीजिए, आप कहाँ के हो और आपकी ट्रांजैक्शन आईडी क्या है, कब पेमेंट किया था, किस कंपनी ने किया, सारी चीज़ें आपको उनको एक्सप्लेन कर देनी है। उसके बाद क्या होता है, वो डोकेट नंबर आपको देते हैं, मतलब कंप्लेन रेज हो जाती है तो डोकेट नंबर देते हैं, तो वो डोकेट नंबर आपको याद रखना है। अब उसके बाद वो टीम क्या करती है, टीम के पास रिपोर्ट आती है तो वो टीम जो आप कंप्लेन करते हो वो टीम उस कंपनी से कांटेक्ट करती है जिसने आपके साथ फ्रॉड किया है और उनको बताती है कि आपका केस कंज्यूमर कोर्ट में आ चुका है और आप जल्दी से जल्दी इस पे एक्शन लें और हमें बताइए अपनी तरफ से। मतलब आपने अपनी तरफ से बात वहां पे करवा दी, वहां पे कंपनी ने लिखी, अब कंपनी को वहां पे जवाब देना होता है तो कंपनी जवाब देती है। मोस्टली 96% चांस ऐसे होते हैं कि अगर आप सही हो तो कंपनी रिफंड करने के लिए तैयार हो जाती है तुरंत ही। लेकिन अगर ऐसा होता है कि वो कंपनी उसके बाद भी रिफंड करने के लिए तैयार नहीं है तो फिर आप लीगली वकील से मिलकर कंज्यूमर कोर्ट में फिजिकल जाके और अपनी जो फीस वगैरह उनकी होती है उन्हें दे दिवा के आप केस फाइल कर सकते हैं। और जब केस फाइल हो जाएगा तो आपका जितना रिफंड मनी है उसे ले सकते हैं, साथ ही साथ आप जितना एक्स्ट्रा अपना पैसा लेना चाहते हैं, जो आपका खर्च हुआ हो या जो आप एक्स्ट्रा पेनल्टी उन पर लगवाना चाहें तो वो भी लगवा सकते हैं। और अगर आप फाइनली केस जीतते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा पैसा भी मिल जाएगा उन कंपनी की तरफ से और कोर्ट की तरफ से उन्हें पेनल्टी लगाई जाएगी और आपको काफ़ी ज़्यादा पैसा मिल जाएगा। एक एग्जाम्पल इसका भी देता हूं। हुआ क्या था, आपको पता है आप बड़े बड़े मॉल में जाते हो तो वहां पे कैरी बैग देते हैं और कैरी बैग के आठ आठ दस दस रुपए वो कट कर लेते हैं, लेकिन ये ठीक नहीं है। एक कस्टमर ने ऐसे ही कंप्लेन कर दी थी कंज्यूमर कोर्ट में क्योंकि इन्होंने आठ रुपए काट लिए थे, तो कंज्यूमर कोर्ट ने उन्हें पहली बार में पंद्रह सौ रुपए का जुर्माना देने के लिए बोला था कि पंद्रह सौ रुपए उस बंदे को दो, तो आठ रुपए की जगह पंद्रह सौ उन्हें देने पड़े थे। लेकिन जब वो दोबारा शॉपिंग करने गया फिर से उसके आठ रुपए काट लिए, उसने फिर से कंप्लेन की, तो उसके बाद कंज्यूमर कोर्ट ने पंद्रह लाख रुपए का जुर्माना लगाया। पंद्रह लाख रुपए का जुर्माना लगने के बाद जब वो कस्टमर दोबारा से मॉल में जाता है, उन्होंने फिर से आठ रुपए काट लिए, तीसरी बार फिर से पांच लाख का जुर्माना कंज्यूमर कोर्ट की तरफ से लगाया गया। तो ऐसा होता है कि पेनल्टी बहुत ज्यादा भी लग जाती है इन कंपनियों के ऊपर। इस वीडियो को और ज़्यादा लंबी नहीं करूंगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना। काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दे दी है। वैसे जितने भी ट्रस्टेड और भरोसेमंद ऑनलाइन अर्निंग और रीसेलिंग एप्लीकेशन है उन सभी के डाउनलोड लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लीजिए। ये वीडियो आपको कैसी लगी वो कमेंट करके बता देना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।